प्रिय छात्रों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel learn with Rp पर। इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10 की हिंदी का सूरदास जी द्वारा रचित पद शीर्षक का आठवां पद पढ़ाने वाला हूं। तो चलिए सबसे पहले हम प्रश्न को पढ़ लेते हैं। ऊधव मन न भय दस बीस, ऊधव मन न भय दस बीस, एक हुतो सो गयो श्याम संग, को अवराधय ईश। ऊधव मन न भय दस बीस। इंद्र शिथिल भई के सब बिनु, ज्यों देही बिनु शीस। ऊधव मन न भय दस बीस। आशा लागी रहती तन श्वासा, जीवहि कोटि बरिस। ऊधव मन न भय दस बीस। तुम तो सखा श्याम सुंदर के, सकल जोग के ईश। ऊधव मन न भय दस बीस। सूर हमारे नंद नंदन बिनु, और नहीं जगदीश। ऊधव मन न भय दस बीस। तो चलिए इसका मैं आपको अर्थ समझा देता हूँ। तो जब ये आ जाए हमारे एग्जाम में, ये क्या बोलते हैं इसको, ये पद यदि एग्जाम में आ जाए तो सर्वप्रथम इसका संदर्भ हम लिख देंगे कि प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी काव्य में संकलित पद शीर्षक से लिया गया है, जिसके रचयिता कविवर सूरदास जी हैं। तो संदर्भ में ये लिख देंगे और प्रसंग में लिख देंगे प्रस्तुत पद्यांश में प्रस्तुत पद्यांश में कविवर सूरदास जी ने गोपियों का उद्धव से वार्तालाप को प्रस्तुत किया है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि गोपियां उद्धव से क्या वार्तालाप करती हैं और उस वार्तालाप के जरिए वो उनसे क्या बातें करती हैं, तो उसको हम समझते हैं। तो क्या लिखते हैं पहले कविवर जी, ऊधव मन न भये दस बीस।
मतलब कि गोपियां उद्धव से क्या कहती हैं कि हे उद्धव, मन न भये दस बीस, मन दस बीस नहीं होते हैं। कहने का मतलब कि हमारे पास दस बीस मन नहीं है, हमारे पास दस बीस मन नहीं है। एक हुतव सौ गयो श्याम संग, एक था सो गयो श्याम संग, एक मन था सो गयो श्याम संग, जो श्याम के संग चला गया है। को औराधय ईश, अब भगवान की प्रार्थना कौन करे। कहने का मतलब कि ब्रह्मा की प्रार्थना, ब्रह्मा की आराधना अब कौन करे, क्योंकि हमारे पास दस बीस मन तो है नहीं है। एक मन था जो श्याम के संग चला गया, तो अब हम किस मन से, किस मन से हम ब्रह्म की आराधना करें। इसलिए आप हमें ब्रह्म की आराधना करने का उपदेश मत दीजिए। तो गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, मन दस बीस नहीं होते हैं, एक मन था जो श्याम के संग चला गया, तो अब हम ब्रह्मा की उपासना कैसे कर सकते हैं, उनकी आराधना कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ तक का अर्थ आपको समझ में आया। अब चलिए अगली लाइन का। इंद्र शिथिल भई केशव बिनु, ज्यों देही बिनु शीस। क्या कहती हैं गोपियाँ कि इंद्र शिथिल भई केशव बिन, हमारी इंद्रियाँ शिथिल हो गई हैं। केशव बिन, केशव बिन मतलब भगवान श्री कृष्ण के बिन हमारी इंद्रियाँ शिथिल हो गई हैं। ज्यों देही बिनु शीस, जिस प्रकार बिना सर, बिना शीश के देही होती है, जैसे बिना शीश के जो देही होती है वो कुछ कर तो सकती नहीं, इसी प्रकार श्री कृष्ण के बिना हमारा, हमारी सभी इंद्रियां भी शिथिल हो गई हैं। जिस प्रकार बिना शीश के देही हो जाती है, उसी प्रकार हमारी इंद्रियां शिथिल हो गई हैं श्री कृष्ण के बिना। आगे देखिए, आशा लागी रहती तन श्वासा, जीवहि कोटि बारिश। फिर क्या कहती हैं कि आशा लागी रहती तन श्वासा, कहने का मतलब कि उम्मीदें हमें लगी रहती है हमारे शरीर की सांसों से, कि हमें उम्मीद रहती है कि अब आएंगे भगवान श्री कृष्ण, और इसी उम्मीद के सहारे, इसी आशा के सहारे जीवहि कोटि बरिस, हम लोग करोड़ों वर्ष जी लेंगे। क्या कहती हैं कि आशा लागी रहती तन श्वासा, हमारे शरीर के अंदर आशा उम्मीदें लगी रहती हैं कि भगवान श्री कृष्ण अब आएंगे, उनके दर्शन अब हमें प्राप्त होंगे, और इसी की वजह से हम करोड़ों वर्ष जी लेते हैं।
तुम तो सखा श्याम सुंदर के सकल जोग के ईश। फिर वो क्या कहती हैं कि हे उद्धव, तुम तो श्याम सुंदर के मित्र हो, तुम तो श्याम के मित्र हो, सकल जोग के ईश मतलब कि सभी योग विद्याओं के तुम प्रभु हो, संपूर्ण योग विद्याओं के प्रभु हो तुम। सूर्य हमारे नंद नंदन बिन और नहीं जगदीश। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, श्री कृष्ण के बिना हमारा और कोई भी जगदीश मतलब प्रभु नहीं है। श्री कृष्ण के बिना उनका और कोई भी प्रभु नहीं है, कोई भी राजा नहीं है श्री कृष्ण के बिना। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में पद नंबर नौ को लेकर।